हाँ जी, तो एंटरटेनमेंट दुनिया की चाहते हो न्यूज देखना बिल्कुल फ्री तो मिस मत करना आज Yogipedia का एपिसोड नंबर 53। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। सितंबर के महीने में जो जो भी मूवीज री रिलीज की गई है उनमें से सबसे ज्यादा प्यार Tumbbad को मिला और जिसके चलते Tumbbad के री रिलीज कलेक्शन ने उसके पिछले ओरिजिनल कलेक्शन को क्रॉस कर दिया है। यस, 2018 में Tumbbad ने कमाए थे 12 करोड़ 44 लाख और अब री रिलीज के बाद सिर्फ 7 दिन में ही मूवी ने कमा लिए हैं 13 करोड़ 44 लाख। और जिस तरह से ये मूवी चल रही है, एक्सपेक्टेड है कि 20 करोड़ का आंकड़ा भी आराम से क्रॉस कर जाएगी, जो ये मूवी डिजर्व भी करती है। साथ में मेकर्स ने ऑलरेडी इसका सेकंड पार्ट तो अनाउंस कर ही दिया है एंड वो अगर अच्छा चल जाता है तो ट्रिलॉजी भी मेकर सोच रहे हैं and I am excited for this. वैसे Tumbbad से याद आया, एक मूवी आई थी जिसका इंडिया में थिएट्रिकल रिलीज 31 साल पहले ही बैन कर दिया गया था, जो अब री रिलीज होने वाली है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं animated film Ramayana the legend of Rama की। 1993 में ये मूवी बनी थी जिसको ग्लोबल स्केल पे रिकग्निशन मिला था, पर क्योंकि ये एक इंडो जापानीज फिल्म थी, मतलब कि इंडिया और जापान के एनिमेशन टेक्निक को मिला के ये एनिमेटेड मूवी बनाई गई थी, जिसके चलते ये एक एनिमे टाइप की मूवी बन गई। और हिंदू गॉड का इस तरह का प्रेजेंटेशन और साथ में उस वक्त के बाबरी मस्जिद राइट्स के चलते पॉलिटिकल प्रेशर बना था, उसके कारण इस मूवी को बैन कर दिया था। लेकिन अब रामायण मूवी का वनवास खत्म, क्योंकि इंडिया में फर्स्ट टाइम थिएटर में ये मूवी अब रिलीज होने जा रही है एटीन्थ ऑफ अक्टूबर को हिंदी, इंग्लिश, तमिल और तेलुगु में। तो भाई मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं और ये मूवी जरूर थिएटर में देखने जाऊंगा। बस डबिंग वही पुरानी हो। श्री राम को अरुण गोविल जी ने आवाज दी थी, रावण को श्री अमरीश पुरी जी ने, जो अब इस दुनिया में नहीं है। तो अगली न्यूज, Shahrukh Khan के बेटे Aryan Khan करने वाले हैं अपना डायरेक्टोरियल डेब्यू विथ 6 episode web series Stardom. Well, ये न्यूज तो बहुत पुरानी है वैसे एंड इसकी ज्यादा चर्चा अभी तक नहीं हुई थी, बट रिसेंटली इसकी बातें अचानक होने लगी क्योंकि रैपर बादशाह ने एक इंटरव्यू में ये बताया कि उनका भी एक छोटा सा रोल है इस सीरीज में। और उसके बाद अचानक से ये भी न्यूज आती है कि Salman Khan का भी एक अपीयरेंस होगा इस वेब सीरीज में, और अगर ये सच होता है तो शायद ये पहली वेब सीरीज होगी जिसमें भाईजान दिखेंगे। वैसे भाईजान से एक और बात याद आई, बहुत सारे, I mean literally बहुत सारे न्यूज रिपोर्ट्स ने बताया है कि Salman Khan का कैमियो होगा इंस्पेक्टर चुलबुल पांडे का इन Singham 3, और सोशल मीडिया इस न्यूज से भरा पड़ा है। कुछ न्यूज रिपोर्ट्स की माने तो रोहित शेट्टी ने Salman Khan को कन्विंस किया कि वो Singham 3 में कैमियो रोल करे और Salman Khan ने बिना कोई सवाल पूछे हाँ भी कर दी। पर क्या ये सच्ची रिपोर्ट्स है या मूवी की हाइप बनाने के लिए सिर्फ रूमर्स फैलाए जा रहे हैं? वैसे रूमर्स तो ये भी है कि Karthik Aaryan ने रोहित शेट्टी से रिक्वेस्ट की कि Singham 3 को पोस्टपोन कर दे ताकि Bhool Bhulaiyaa 3 से उनका क्लैश ना हो। और भाई रोहित शेट्टी ने यह रिक्वेस्ट मान के मूवी रिलीज पोस्टपोन करके 15 नवंबर कर दी है। तो भाई Salman Khan as Chulbul Pandey in Singham 3 and Singham 3 postponed, ये दोनों न्यूज सिर्फ रूमर्स है, अफवाह। मैं फेक नहीं बोल रहा हूं, रूमर्स बोल रहा हूं, और रूमर्स सच भी हो सकते हैं। पर कोई भी न्यूज ऑफिशियल नहीं है, तो दोनों मूवीज फिलहाल 1 नवंबर को ही रिलीज होगी। और सल्लू भाई अगर सिंघम में आ गए तो भाई मजे ही मजे। वैसे सल्लू भाई से एक और बात याद आ गई, उनकी नेक्स्ट मूवी Sikandar में एंट्री हो चुकी है टैलेंटेड एक्टर Sharman Joshi की। और ये Sharman Joshi के लिए बहुत बड़ा ब्रेक है क्योंकि इनका करियर 3 इडियट के बाद कुछ खास चल नहीं रहा था। और Salman Khan तो बड़े दिल वाले हैं। एक पार्टी में कैजुअल चैट में जब Sharman Joshi ने उनको कहा कि उनको इनफ काम नहीं मिल रहा है इंडस्ट्री में, तो Salman Khan ने एकदम बोल दिया कि तू Sikandar कर रहा है, यानी तुरंत उनको रोल ऑफर भी कर दिया। यार भाईजान, एक ही दिल है, कितनी बार जीतोगे। खैर, हम बात कर रहे थे रूमर्स की, तो भाई Dhoom 4 में Suriya मेन विलन नहीं होंगे, बस इतना ही बताना था। वीडियो पॉज करो, पीछे का स्क्रीनशॉट देखो, मजे करो। खैर अगली news, Suriya and Bobby Deol starrer most anticipated movie Kanguva, जो पहले रिलीज होने वाली थी 10 अक्टूबर 2024 को, अब ऑफिशियली पोस्टपोन हो चुकी है और अब वो रिलीज होगी 14 नवंबर 2024 को, which is good क्योंकि वो पहले क्लैश होने वाली थी रजनीकांत स्टारर Vettaiyan से, जिसको मिलेगा सोलो रिलीज का advantage for one day only, क्योंकि 11 अक्टूबर को बॉलीवुड की दो छोटी मूवीज जिगरा और विकी विद्या का वो वाला वीडियो भी आएगी और साथ में सबसे बड़ी मूवी, इंडस्ट्री की सबसे बड़ी मूवी, वर्ल्ड की सबसे बड़ी मूवी आने वाली है, बैडास रवि कुमार। हल्के में मत लेना भाई, जो रजनीकांत को भी भारी पड़ सकती है। तो अच्छा ही हुआ Kanguva पोस्टपोन हो गई। वैसे हाँ, Vettaiyan मूवी का रिसेंटली प्रीव्यू आया था, वो भी सिर्फ तमिल लैंग्वेज में विदाउट एनी सबटाइटल्स। क्यों भाई, इतनी भी क्या घाई थी कि सिर्फ तमिल में लॉन्च किया है प्रीव्यू को। वैसे इस वीडियो में हमें दिखे हैं इसके सारे main actors Amitabh Bachchan, Fahadh Faasil, Rana Daggubati, Manju Warrier and और भी कई सारे, जिसमें यार अमिताभ बच्चन की तमिल डबिंग, हम्म यार उनकी आवाज बहुत यूनिवर्सल एंड यूनिक है और ये डबिंग उन पे सूट नहीं हुई है। खैर, प्रीव्यू से ये तो पता चल रहा है कि रजनीकांत है एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट सुपर कॉप और शायद उनके अगेंस्ट हो रहा है कुछ इन्वेस्टिगेशन जिसको लीड कर रहे हैं अमिताभ बच्चन। मींस अमिताभ वर्सेस रजनीकांत होने वाला है, ऐसा लग रहा है, which is very exciting. But कुछ हिंदी ट्रेलर या प्रीव्यू आ जाता तो मजा आ जाता। वैसे एक टीजर और भी आया रिसेंटली नेटफ्लिक्स पे Squid Game का, and to be very honest पुराने Squid Game के वाइब को वापस लाने की पूरी कोशिश की गई है इस टीजर में और वो आ भी रही है। वही लोग, वही same setup and same lead actor who is back in game again. तो टीजर ने उम्मीदें तो जरूर बढ़ाई है और ऑफ कोर्स 26 दिसंबर को रिलीज है इसका और उसके पहले एक एक्सटेंडेड ट्रेलर भी हमें देखने को मिल जाएगा। अब लास्ट में बात करते हैं कुछ दिन पहले आए Agatha All Along के दो एपिसोड्स की। तो एक वार्निंग के साथ शुरू करूंगा, बच्चे जरा संभाल के, मार्वल का शो है, समझ के फैमिली के सामने देखने मत बैठ जाना, नहीं तो नंगी पुंगी अगाथा के दर्शन घर वालों के सामने करने पड़ जाएंगे, फिर घर वाले भी तुमको नंगा पुंगा करके पिछवाड़े पे चप्पल से धुनाई करेंगे अलग से। खैर, जितना मैंने सोचा था उतने बुरे तो बिल्कुल भी नहीं है इसके एपिसोड। स्टार्टिंग में इट्स स्टार्ट्स विथ लाइक मैं कोई मर्डर मिस्ट्री या सस्पेंस थ्रिलर शो देख रहा हूं जिसमें एक मर्डर हुआ है, इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, अगाथा किसी और नाम से डिटेक्टिव बनी हुई है एंड ऑल। लेकिन जो भी आपने ट्रेलर वगैरह में देखा होगा भाई, सब कुछ आपको मिसलीड करने के लिए था। जस्ट लाइक वांडा विजन का शो जब आया था तो स्टार्टिंग में कुछ और ही तरीके से शुरू होता है एंड पहले एपिसोड के बाद वो कुछ अलग ही हो जाता है। सो वो टेक्निक इधर भी है, लेकिन वो एंगेज करके रखती है, ये इसका प्लस पॉइंट है। मुझे कहीं भी बोर फील नहीं हुआ, but now I am excited कि अगाथा क्यों वो टीम बना रही है एंड क्या उसको अपने पावर्स वापस मिलेंगे। ओ एक मिनट, देखो अगर आपने वांडा विजन शो नहीं देखा है तो अगाथा का ए क्या आपको जी भी नहीं समझेगा। तो इट्स क्वाइट नेसेसरी कि आप वांडा विजन सीरीज के साथ थोड़ा सा फैमिलियर हो। कुछ नए कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं जो अब अगाथा के टीम में है। They are exploring the road of witches, जिसे हिंदी डब में डगर कहा गया है। वैसे मैंने हिंदी डब में देखा एंड इट्स क्वाइट गुड। बाकी ये बहुत खराब आदत है डिज्नी की कि सारे एपिसोड्स एक साथ नहीं डालते। अब चार हफ्ते और लग जाएंगे सारे एपिसोड्स देखने के लिए एंड पूरे शो का रिव्यू अब लास्ट एपिसोड के बाद ही आएगा। तो बस भाई आज के लिए इतना ही। और हाँ, अगर यहां तक वीडियो देख ही लिया है तो रुको जरा, Yogi Bolta Hai का व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर लो, कमेंट में पिन कर दिया है चैनल लिंक, वीडियो की अपडेट और कुछ इनसाइड न्यूज वहां पर भी आते रहते हैं, तो कर लो ना ज्वाइन एंड सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।